है लो फ्रेंट्स वेलकम टू साइंस मैगनेट दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी आई होप सभी बहुत शानदार है जानदार है तो जैसे कि आप लोगों को बता है डेली सुबह अपनी 10 बजे क्लास होती है जहां पर साइंस के आप लोगों को प्रीवेस एर के क्यूशन करव में हुआ था तो चलिए रिखते हैं किस प्रकार की कोशन टे और इस टेलीग्राम चैनल से आप लोग सभी जुड़ जाईए ठीक है जहां पर आप लोगों को सारे बेट मिलते रहे साइंस बाए नीरत सर ये लिंक है और दोस्तों ये स्कैन करके भी आप लोग सिदे रेड वाम्स जो होते हैं न ये एनिमल्स होते हैं जनतु होते हैं अब आप लोगों को लगता होगा एनिमल्स तो बहुत बड़े होते हैं इनको एनिमल बोलते हैं नहीं दोस्तों बाइलोजी में एनिमल यानि जनतु किसको बोला जाता है ऐसे जीव जिन में बहुत सारी को नहीं कर सकते जिनके कोशिकाओं में कोशिका बित्ती नहीं पाई जाती तो इस प्रकार से हम भी एनिमल होते हैं चीटी भी एक एनिमल होती है तितली भी एक एनिमल ही होती है ठीक है तो वैसे ही दोस्तों रेड वार्म क्या होता है एक एनिमल होते हैं जनतु होते हैं अब क्य वजे से वो अपने food को बोजन को पीषने में सायता मिलती है उस अंग की वज़े से तो कौन सा वो अंग है यह आप लोग को बता रहा है तो मैं इनका अंग है गीजाड देखो जैसे मैं आप लोगों को बता दू ये जो गीजाड होता है वो होता क्या है जैसे ये रेड वॉर्म है एक लाल कीडा मालो ठीक है ये इसका माउत है दोस्तों जब भोजन अंदर जाता है न तो अगर आप लोग यहाँ पर देख पा रहो न अं रचना है जिसे आप लोग बोलते हैं गीजाड इसी गीजाड से वो अपने भोजन को पचाते हैं ये भोजन को पीसते हैं क्लियर है ठीक है एक चीज मैं आप लोगों को बता दू ये गीजाड ऐसा नहीं है केवल रेड वाम में ही आप लोगों को मिलेगा अर्थ वाम जो ह स्क्रीन पर अंसर आप लोग बताईए चलिए बताईए रहा है कि देखो क्योशन में क्या बोला जा रहा है जैली फिश्च जो है वो किस संग का उधारन है बताईए किस फाइलम का एक्जामपल है ये आप लोगों को बताना है देखिए दोस्तों जो एनीमल होते है ना जन्त होते हैं जैसे कि मैंने बताया अलग-अलग प्रकार के जन्तु होते हैं तो एनीमल्स को इनकी विशेष्टाव के अधार पर अलग-अलग फाइलम यानि अलग-अलग संग में रखा जाता है जैसे ऐसे एनीमल्स जिनके पैर जुड़े वे होते हैं उसको आप लोग और्थ जैसे एनीमल्स जिनकी बॉड़ी पर सेग्मेंट होते हैं जैसे केच्वे की बॉड़ी पर आप लोग देखोगे इसे खंड होते हैं तो इसको आप लोग एने लीडा संग में रखोगे इसकाहानी क्लियर है क्या तो क्योशन में यह पूछा जा रहा है जैली फिश को कौन स फाइलम्स कौन सेड नम्बर सी हो जाएगा समझ में आगई बात को जले आगे ठीक है नयए श्कोषन यह ए करेंगे हैं कि अ कि अ कि अ चलिए बोला जा रहा है निम लिखित में से किस प्रकार के जीवों में खुला परिसंचरन तंतर होता है ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है अब आप लोगों के मन में क्योशन आएगा सर ये ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम क्या है दोस्तों ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम से पहले आप लोगों को ये सर्कुलेटरी सिस्टम य पूरा circulation करवाना किस चीज का circulation करवाना blood का circulation करवाना क्योंकि जब blood पूरी body में circulate होगा तब ही उस blood में जो oxygen होते हैं वो आपके body के हर अंग तक पहुंचेगी अब बात आती है सर दो प्रकार के circulatory system होते हैं परिशंचरन तंत्र होते हैं एक होता है आप लोगों का close एक होता ह है open सर इन दोनों में main difference किया है दोस्तों इमानदर के बाद बताऊं difference क्या है जैसे मैं आप लोगों को बताऊं हमारी body में क्या होता है lungs से blood जाता है hurt में hurt से दोस्तों अलग-अलग नलियों से अलग-अलग अंग में जाता है फिर वहाँ से दोस्तों वापिस आपके hurt में आता है फिर वापिस lungs में जाता है तो आप लोग देख रहे हो एक पूरा loop बन रहा है close circulatory system हम लोग इसलिए बोल रहे हैं circulatory system में जो blood flow होता है वो नलियों में flow होता है यहाँ पर नलियों में flow नहीं होता तो बात आती है कि किस में आप लोगों को मिलेगा तो आपके जानकारी के लिए बता दू mollus का जो संग होता है इसके कुछ animals होते हैं जिनमें खुला सा परिशंसरन तंतर पाये जाता है कुछ में बंद परिशंसरन तंतर पाये जाता है तो mollus का संग के जनतों में आप लोगों को open circulatory system मिल जाएगा correct answer option number B हो जाएगा ठीक है चलिए इसका अंसर आप लोग बताएंगे किरन जी के कार्तिक प्रभाकार राजू जोती सिंग निरंजन अब है बहुत बढ़िया देखो निम लिकित में से कौन कशे रूकी है देखो कशे रूकी आप लोग किसको बोलते हो समझिए दोस्तों जितने भी animals होते हैं ना जन्तू होते हैं ना मैं आप लोगों को बता दूँ जैसे मैंने आपको बताया हम भी एक animal है तो जब हम लोग माता के गर्भ में थे तो जो भी animals जब भुरूनी अवस्ता में थे ना जब भुरूनी अवस्ता में थे तो उनकी body में एक कुछ होता धागा जैसा structure होता है जिससे आप लोग क्या बोलते हैं नौटो कॉर्ड बोलते हैं ध्यान रखिएगा प्लीज समझेगा मेरी बात को नौटो कॉर्ड समझगे बात को दोस्तों कुछ animals ऐसे होते हैं उनमें ये noto code किस्ट में बदल जाता है vertebral column में, merudund में, read की हड़ी में है ना और कुछ animals ऐसे होते हैं जिनमें ये read की हड़ी में नहीं बदलता तो ऐसे animals जिनमें read की हड़ी पाई जाती है ठीक है उनको तो आप लोग बोलेंगे vertebrates यानि कशेरू की और ऐसे animals जिनमें read की हड़ी नहीं पाई जाती है उसको आप लोग बोलोगे invertebrates यानि अकशेरू की दोस्तो इतनी सी बात समझ में आ गई क्या बिल्कुल आ गई दोस्तो जितने भी vertebrates, animals होते हैं कशेरू की जनतू होते हैं इसको कौन से phylum यानि कौन से संग में रखा जाता है इसको कौन से संग में रखा जाता है इसको रखा जाता है core data संग में बाकि इनको किसी को रखेंगे mooluska संग में किसी को orthoproda संग में किसी को nideria संग में समझ में आ गया अब दोस्तो core data संग को भी आगे हम लोग आगे पाच क्लास में बाढते हैं पाच वर्ग में बाढते हैं कौन-कौन से एक तो दोस्तो पाईसेच क्लास जिसे आप लोग हिंदी में बोलते हैं मतस्य वर्ग दोस्तो एक होता है रैप्टाइल क्लास जिसे आप लोग हिंदी में बोलते हैं सरीसरप वर्ग एक हो होता है मै्मल्स यानी इस्थंदारी तो दोस्तों सबस्आ होते हैं वह सारे के सारे वर्टिब्रेट सोते हैं कषीर की होते हैं तो आपको पते हैं इस नेक जो है छार्प है वो क्या है एक रैप टाइल है जो रेंग रेंग के चलते हैं करेक्ट अंसर आपका option number A हो जाएगा समझ भी आगई बात को clear है क्या थमसब करके बताईए जल्दी से बताईए बहुत बढ़ी असर चलिए आगे इस question का अंसर बताईए 29 अगस्त वाली shift में पूछा गया ये question है बताईए बोला जा रहा है निमलिकित में से कौन मानव आतों में है ना निमलिकित में से कौन मानव आतों में पाए जाने वाले जीवानों का एक समू है दोस्तो आप लोगों को पता है हम लोग जो भोजन करते हैं सबसे पहले जाता है माउथ में इसके बाद में जाएगा पेट में, इसके बाद में जाएगा छोटी आत्में, फिर जाएगा बड़ी आत्में, कहनी कलियर है, कोई परिशानी तो नहीं है किसी को, है क्या, बिल्कुल भी नहीं है, सर आगे बताएगे, तो दोस्तो हमारी जो इंटेस्टाइन होती है, आत यहां पर कुछ बै आईए दोस्तों हमारी बोड़ी में पनब जाते हैं आप लोग बोजन वगर ले वोगों को मिल जाएंगे ठीक है तो इससे कोई नुकसान नहीं पहुच रहा लेकिन दोस्तों मैं इन बैक्टिरिया की विशेश्ता बताएँ अगर किसी पानी में ये बैक्टिरिया पाये जार अब्शन नाम क्या है कॉलीफ वर्म बैक्तिरिया है करेक्ट अंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा क्या बात अ कि नेयश कोश्चन आपके स्क्रीन पर अंसर आप लोग बताएंगे कोश्चन आपके स्क्रीन पर बताईए सर मैं कोर्स लेना चाहता हूँ पर प्राइज 19.99 में दिखा रहा है तो दोस्तो जो प्राइज योगी वो तो दिखाएगा ना और कंटेंट देख लो आप लोगों को लगेगा कि नहीं सर पाथ जार का कोर्स होना चाहिए एक हम से कम यह ठीक है चलो बताओ सल्ले चिकित सा जो फादर ऑफ सरजरी किसे माना जाता है क्योशन में आप लोगों से ये पूछा जा रहा है फादर ऑफ सरजरी अब दोस्तो फादर ऑफ सरजरी किसे माना जाता है आईए हम लोग इस बात को समझते हैं देखो आप लोगों को पता है अभी लेट यह हो जा सकता है बांकि मैं बोलूगा रोज तो प्रकरती ने जो दिया है उसी पे आप लोग खुश रहीए वैसे तो आप लोगं सभी अच्छे लोग है अप लोग हम लोग कभी कोई भी इस प्रकार का नहीं सोचते जो सोचते हैं जिनके अथा पैसा है और जिनको कुछ ना कुछ चाहिए तो वो यह सोचते हैं लेकिन आपके जानकारी के लिए बता दो जिसे फॉर एब जंपल फॉर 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 यह मालूम यह राइनो प्लास्टी है यह राइनो प्लास्टी किया दोस्तो एक प्रकार की सरजरी है जिससे नाग का शेप क्या करा जाता है चेंज करा जाता है किसका नाग का अब दोस्तो यह पहले ही सबसे पहले जो सुष्चूतर समहिता थे इन्होंने पहले ही यह चीच कर चुके थे उन्होंने उसका नाम ज जाएंगे ठीक है चलिए नैश कोश्चन आपकी स्क्रीन पे मारबल कैंसर क्या है बताओं तो कैंसर आपको पता है बिमारी मारबल कैंसर मारबल में कुछ बिमारी होगी क्या मारबल में क्या बिमारी होगी दोस्तो एक्चुली जो मारबल होता है वो उसमें क्या पाया जाता ह है केलशियम कार्बोनेट पाया जाता है ठीक है अब क्या होता है अगर आप लोग कार्बोनेट के अभी क्रिया किसी अमल से करवाएंगे कोई सा भी अमल हो तो आप लोगों को पता है केलशियम कार्बोनेट का डीकंपोजिशन हो जाएगा अपकेटर हो जागा कुछ और बन सारे इंडर्ष्री होती है जिनसे अलग-अलग गैस निकलती है जैसे हम लोग बात करें किसी से sulfur dioxide निकलती है जो atmosphere में oxygen प्रजेंट होती है उसके साथ में sulfur trioxide बना लेती है फिर यह sulfur trioxide जब वर्षा के जल में मिलती है ना तो बन जाता sulfuric acid तो दोस्तो acid बन गया अब यानि जो पानी था वो उसमें अमल आ गया तो पानी क्या हो गया बहुत जज़ा अमली हो गया इस वर्षा को हम लोग बोलेंगे अमली वर्षा सेम दोस्तो जैसे nitrogen dioxide है जब यह वर्षा के वर्षा का मतलब रूट सुट्राइगल रहा है ठीक है चले आगे आज आईए है नैश कोशन आपकी स्क्रीन पे अंसर आप लोग बताएंगे क्योशन आपकी स्क्रीन पे हैं आप लोगों से बोला जा रहा है डैश पत्ती का तना जैसा वहाग है जो blade को तने से जोड़ता है क्या है देखिए दोस्तो यह क्या है स्टैम है तना है समझ गए तने से क्या जोड़ती है पत्तिया जोड़ती है ठीक है दोस्तो आपने जोड़ती पत्तिया ठीक है अब क्योशन में आप लोगों से क्या पुछा जा रहा है तने का कौन सा भाग पत्ती को तने से जोड़ता है तो यह आप लोग का हो जागा तन जैसा बहागता है जो blade को तने से जोड़ता है clear है गया ये आपका क्या कहलाएगा till गजेख पारे हो आप लोग और देखो एक्च में जो पत्ती होती ही नहीं जैसे मालो ये तो पत्ती की ये वाला जो ना यह वाला जो भग होता है वाला वाग इसको तो हो सब्सक्राइब अब हन्सुरा है ए रसे ओर लिवो Cage मिल भी अधिवाल पत्ति को लीव को किस जोड़ता है इस टैम यानि तने से जोड़ता है चली आगे चलते हैं नेश कोशंड़ इंसर बताईए अए Simply ठीक है दोस्तों देखो यार डिसकाउंट का आपको बता है दो दिन के लिए उफल देखे आता वो हो चुका प्लीज यार बार बार कमेंट ना करो यार है ना तो यार इदर पढ़ाई में ध्यान दो और आपको कोई कोर्स से लेटर कुछ बात कर नहीं प्लीज टीम से बात कर जाता है दोस्तों आप लोगों को मैं बता दूँ जैसे हमारी बोडी जो है बहुत सारी कोशिकाओं से मिलके बनी हुई है वैसे ही प्लांट की भी प्लांट जोता है बहुत सारी कोशिकाओं से मिलके बना हुआ है अब दोस्तों इन कोशिकाओं में आपकी क्या होते कुछ डेड सेल सपाई जरती है मरत कोशिगा बाकि सारी living cell तो उता किया जिसे पेड का यी तना है तो ये उपपर वाले पार्ट को आप लोग क्या बोलते हो बार्क बोलते हो चाल बोलते हो दोस्तो बार्क के just अंदर living cell जिवित कोशिगाओ की जो परत होती है उस परत को क्या बोला कुशन में क्या बोला जा रहा है मनुष्यों में जो हिच्की आती आपको बता कई बार हिच्की आ जाती ना तो यह हिच्क connections के किस वजब बोला जा रहा है किसके बल पूरवक नीचे आने की वजबेसे हिच्की आती है यह आप लोगों से question में पूछा गया है अब देखे होता क्या है जब आप लोग सास छोड़ते हो सास अंदर लेते हो तो इसमें होता क्या है जैसे यह आप लोगों के क्या है दोस्तों दो लंग्स दो फैफडेंट ठीक है आप लोग front से देखोगे सामने से देखोगे दो दोस्तो इसके जश्ट नीचे एक मस्कुलर और्गन होता है मस्कुलर और्गन का मतलब क्या है जो मास्पीशा का बना हुआ है इसको हम लोग बोलते हैं डाइफरम क्या बोलते हैं डाइफरम हम लोग बोलते हैं अब होता क्या है दोस्तों जब यह डाइफरम ऐसे नीचे आता है नीचे आता है तो लंग्स फैलते हैं एक्सपेंड होते हैं अंदर जगे बनती है तो इस दोरान एयर क्या होती है इधर आती है अंदर आती है जब द लंस एक दम से existing हो गया तो क्या हो आएगी एक दम से ये अलोạnh me posts can अंतर जाएगी तो दोरन जो एक दम से बंत हो जाता था तो यह जो बंत होता ही हेर है चले आगे मुड़स यह ऊता है है और जाता है लिए होगे हाई कोश्चन आपके स्क्रीन पे अंसर आप लोग बताएंगे बताईए चलिए देखो कोश्चन में क्या बूला जा रहा है शरीर में डैस के अधिक मातरा से गठिया रोग हो जाता है अब देखो घठिया रोग में आप लोगों को पता है हड़ी में मतलब navigating धेल्ficber यहीं थी ठीक है तूप क्या होता है पाथ कर अब लूड़ को अब लूगाषन होता है अप लोग को से में नगतो hem होता है वान दोस्तों जो अनाज काते इसमें प्रोटीन होता है तो दोस्तो जब protein का digestion होता है, पाचन होता है, इससे आप लोगों को क्या मिलता है, amino acid मिलता है, थीक है, दोस्तो अब amino acid से आप लोगों की अलग-अलग चीज़े बनती है, तो दोस्तो इसका जो waste होगा ना, protein का जो waste होता है, उसमें आप लोगों को क्या मिलेगा, उससे यूरिया, यूरिक एसिड, मतलब इनको आपकी बोड़ी से क्या निकालना है, बाहर निकालना है, अब एक्चुली में ये आपकी दो किड्नी हैं, इनके पास में क्या जाएगा, बलड जाएगा, रखते जाएगा, अब इस बलड में जो प्रोटीन के वेस्ट है, यूरिया, यूरिक एसिड, किड्नी क्या करेगी, इस बलड में से इनको निकाल लेगी, और जब मूत्र बाहर जाएगा, मूत्र के साथ में वे आपके वड़ से बाहर निकल जाएगे, लेकिन माल लीजे दोस्तों, किड्नी आप लोगों की प्रोपरली कारे नहीं कर रही है, तो जो ब होता है, इसी डिजीज को हम लोग बोलते हैं, गाउट यानि गठिया रोग, और दोस्तों, इसको हम लोग आर्थ रिटीज डिजीज के नाम से भी जानते हैं, तो किसकी अधिक मातरा की वज़े से होता है, यूरिक एसिड, अब आपके मन में क्योशन आएगा, कि सर अगर म मलो जाएगे कुछ समय में, ठीक है क्या, समझ में आ गई, बहुत बढ़िया, नैस कोशन आपकी स्क्रीन पर बताएंगे, क्योशन में बोला जा रहा है, तने का वहे भाग जिससे पत्ती निकलती है, क्या कहलाता है, अब देखो, इसमें पहले वाले क्योशन में डिप्रें ठीक है, इस तने से कोई पत्ती निकली है, पिछले वाले क्योशन में क्या पूछा, पत्ती का वहे भाग बताओ जो तने से जुड़ता है, और उसका अंसर क्या था, पैटियोल था, इस चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, ये पूरी की प पूरी पत्ती है, ये है पूरी की पूरी लीफ, पत्ती, आप लोग केवल पत्ती इसको न समझेए, पत्ती का ये है भाग तो क्या कहलाता है, कौन बताएगा सर, ब्लेड कहलाता है, तो अगर आप लोगों से पूछा जाए, कि पत्ती का कौन सा भाग तने से जुड़ता है तो पत्ती का ये वाला भाग है न तने से जुड़ा हुआ है तो ये वाला भाग हो जागा पैटियोल बोलते हैं, नोड, क्या बोलते है, नोड बोलते हैं, जैसे मानलों कोई दूसरे पत्ती निकल रही है यहां पे, तो एक नोड आपको यह हो जाएगा, और दो नोड के बीच का जो गैप होता है, वो क्या होता है, एंटर नोड होता है ठीक है तो अभी इस कोशन का अंसर हो जाएगा ऑप्शन नमबर है दोस्तों समझ मारा जल्दी से बताओ यार थमसब करके बताओ चले आगे और यार सेशन को लाइक करते रहा करो इसे कंजूस मत बना करो चलो बताइए एर और ट्रीशनल बैटरी जो बैटरी ओटी जो नॉर्मली चलती हुगा आईए अस तक है ना अब कोहा रोज कुछ ने कुछ अलग लग प्रकार के मशीन अबनती है उसक लग लग ये बताईए क्योशन आपकी स्क्रीन पे मक्का और गन्य के तने के निचले सिरों से निकलने वाली सहायक जड़ो को क्या बोलोगे मक्का और गन्य के तने के निचले सिरों से निकलने वाली सहायक जड़ो को क्या बोलोगे जैसे मालो दोस्तों ये मक्का है ठीक है ये है गन्ना है ठीक है अब ये पूरा का पूरा प्लांट है अब दोस्तों जो इसका तना है ना इस्टेम है तना के निचले सिरों से निकलने वाली सहायक जड़ों को आप लोग देखोंगे अपर बहुत छोटी छोटी क्या निकलती है जड़े निकलती है इन जड़ो को क्या बोलता है आईए मैं आप लोगों को फोटो दिखा दू तब आप लोग अच्छे से समझ पाएंगे दोस्तों ये पूरा का पूरा दोस्तों जो ये शुगर के इन होता है जो गन्ना होता है ना गन्ना गन्ने में आप लोगों को मिल जाएगी मेज यानी मक्य में आप लोगों को ये वली जड़े मिल जाएगी करेक्ट अंसर आप लोगों का हो जाएगा इस टेल्ट रूट आप्शन नमबर ए बताईए अंसर बताईए क्योशन में बोला जा रहा है निम लिकित में से किस तत्व की विद्धू तिनात्मक्ता सबसे कम है क्योशन में ये पूछा जा रहा है आप दोस्तों विद्धू तिनात्मक्ता क्या होती है इलेक्ट्रोन को अपनी और आकरशित करने की श्रम्त आपको पता है तत्व जो होते हैं वो बहुत सारे होते हैं समझे रो total 118 तत्व है तो इन में से सबसे ज्यादा जो विद्धु त्रिनात्मकता इलेक्रोनेगेटिविटी होती है वो होती है फ्लोरीन की देकिन सबसे ज्यादा नहीं पूछे गई है सबसे कम पुछे गई है तो कैसे करें देखो मैं आप लोगों को बता दूँ दोस्तों ये हमारी periodic table है आवर साणी है अगर आप लोग उपर से नीचे आओगे तो electro negativity जो होती है ना वो क्या होती है घटती है अगर आप लोग left से right में जाओगे तो बढ़ती है right से left में आओगे तो घटती है तो यहाँ पर electro negativity घटती है तो हम लोगों को कोई ऐसा तत्वा देखना पड़ेगा जो काफी नीचे हो और काफी left में हो तो आपकी जानकारी के लिए बता दूए जो पहले वर्ग है इसमें कौन-कौन से तत्वात है हली ना की रपसे फर्याधा इडोजन की हो जाएगी क्लियर है क्या चले आगे चलिए और रोस्तों और स्वियम की क्या विशेष्टा है इसके डेंसिटी सबसे ज़्यादा होती है सबसे भारी है आप लोगों का ठीक है चलिए बताइए निमलिकित में से कौन एक इंसुलेटर नहीं है कौन सा इंसुलेटर श्ता जाएगे हैं दूस्तों एबनाइट जो फ्लो में करन फ्लोव सकता है दो यह क्या है इंसुलेटर नहीं है करेक्ट अंसर ऑप्चन नमबर डी हो जाएगा समझ गया प्लिएर चले के चलिए इस्टिए न腳 question यह तो बहुत सिंपल सा question है आपको बताना है कौन सी gas है जिसकी गंद जिसकी smell सड़े वेंडे की जैसे होती है रोटन एक की जैसे होती है तो बात करें कौन सी हो जाएगी तो यह हो जाएगी hydrogen sulfide इसका formula भी आप लोग ध्यान रखिएगा ठीक है ओजन गैसवायो मंदल की किस परत में उपस्तेत होती है हम लोग बोलते है न हमारे में औरद ऑजसे जी हो रहा पूरी परत वयं चीह है कहां पर यह है हमारी फ्रती है प्रत भी क्लीर है तो इन परतों को अलग-अलग नाम दे दिया, सबसे पहले आपका आजाएगा ट्रोपो स्फेयर, शोब मंडल, फिर आपका आजाएगा स्ट्रेटो स्फेयर जिसे आप लोग बोलते हैं समताप मंडल, तो दोस्तों यह जो स्ट्रेटो स्फेयर है न समताप मंडल यही पर आप आप लोगों को ओजोन गैस मिलेगी करेक्ट अंसर आप लोगों का ओप्शन नमबर A हो जाएगा चलिए बताईए निम लिकिट में से कौन सा रसाइने क्योगिक कौन सा केमिकल कंपाउंड है जिसका इस्तेमाल अचार में परिरक्षक के रूप में होता है परिरक्षक प्रिजर्वेटिव किसको बोलते हो जो बोजन को खराब होने से बचाए तो अगर आप लोग अपने अचार में सोडियम बेंजोएट डालोगे तो वो आप लोगों का खराब नहीं होगा तो यह चार में सोडियम बेंजोट अपलो का मिला जाता है और दोस्तों में एक चीज़ और बता दू एवन इसका इस्तेमाल प्रिजर्वेटिव इन मैडिसीन को भी खराब उने से बचाने के लिए किया जाता है चलिए ठीक है चलिए बताएंगे question आपकी screen पे मजबूत columbic साथ में ब्रेक्ट में लिख भी दिया कोह हम लोग columbic बोलता है मतलब दो आवेशों के बीच का जो बल होता है उसे हम लोग बोलते है तो आपको बोला जा रहा है कि बहुत मजबूत electro static बलो द्वारा बंदे वे धनायनो रिनायनो की त्री आयामी विवस्ता से कौन से ठोस बनते हैं तर समझ भी नहीं आया है जैसे हम लोग बात करते हैं सोडियम क्लोराइड एने सील क्या यह है एक यॉगिक है क्या सर कैसे पता पड़ेगा इसको यॉगिक बोले या नहीं बोले दोस्तो अगर जो भी आपर दो प्रकार के तत्व मिल रहे हैं तो sodium, chlorine और इनके बीच में bond भी है तो यह अपर एक योगिक है दोस्तो क्या मैं इसको आयने क्योगिक बोलू क्या आयने क्योगिक इसको बोलते हो जो दो ions के बीच में बनते हैं तो actually में यह जो दो बनाया ना वो na plus और cl minus के बीच में और दोस्तो जिस पर आवेश होता है उसको ion बोलते हैं तो दो ion के बीच में क्या है यह bond है तो यह आपका एक ion क्योगिक हो जाए गो दोस्तो जो ion क्योगिक होते हैं उसमें ion के बीच में बहुत strong आप लोगों के force होते हैं यह पूरे के पूरे इनका एक आप वह देखो के structure देखोगे तो देखो यह आप लोगों का c l minus na plus c l minus na plus c l minus तो देखो एक प्रॉपर इनके बीच में क्या होता है बॉंड होता है तो पूरा का पूरा 3D structure होता है तो किसके बात हो रही है आए निक के बात हो रही है चलिए नैस्ट कोशन आपके स्क्रीन पर बताईए और यह लास्ट कोशन तापमान में कमी के साथ में गैसों की द्रवों में विलेता क्या होती है आप लोग चाते हो किसी गैस को किसी तरल में मिलाना तो अगर temperature ज़्यादा रखोगे तो वो अच्छे से मिलेगी या नहीं मिलेगी कुछ इस प्रकार से क्योशन में पूचा जा रहा है ठीक है बताईए क्या अंसर होगा देखो क्योशन को समझो आप लोगों को मैं बता दो जैसे मालो यह temperature है यह क्या है solubility है जैसे जैसे आप लोग देख रहे हो temperature आप लोग बढ़ा रहे हो आपको लग रहा है solubility बढ़ के साथ में और temperature दोस्तो आप लोग कम करोगे तो अच्छे से गुल पाईगी उसके solubility जादा होगी बढ़ेगी option number C इसका correct अंसर हो जाएगा दोस्तो thank you so much आज के लिए हम लोग इतना रखते हैं खल बाकी के question करेंगे सुबह 10 बजे और आपकी जानकारी के लिए बिता पतलब आप लोग का one stop solution है कभी जीवन में science आप लोगों को पढ़नी नहीं पड़ेगी आप लोग दोस्तो content का level देखोगे आपको खुद को लग जागा कि हाँ सर कितनी मेहनत से हर चीज आप लोगों ने एक एक चीज बनाई है देखो दिन रात आप लोगों के लिए मेहन साइंस में कभी आपको ऐसा content मिल ही नहीं सकता ठीक है आपको साथ में PDF मिलेगी टेशरीज मिलेगी जिसका प्राइज है दो सो निन्यान में रुपए आप लोगों को चारो subject बिल्कुल chapter वाईज आप लोगों को पढ़ाय जा रहे हैं जोईन कैसे करना है प्ले स्टोर पे ज 74019437 ठीक है ठेंक्यू सो माच अपना ध्यान रखिए मिलते हैं दोस्तों कल और दोस्तों आज अपनी एक बज़े क्लास है एप पे और गेने केमिश्य हम लोगों पर पढ़ेंगे बाबाए